पूरे देश में दशहरा का पर्व शुक्रवार को बड़े धूमधाम से मनाया गया लेकिन जालौन के कोच नगर में आज दशहरा का पर्व अलग परमपरा के साथ मनाया गया यहाँ पर राम रावण और लक्षमर मिघनात के बीच युद का सजीव चित्रण हुआ है जहां रावण मिघनात के 20-20 फीट के पुतलों का युद राम और लक्षमर के साथ हुआ और अंत में बुराई के प्रतीक के रूप में रावण और मिघनात का संहार राम लक्षमर द पुरिदेश में रावड और मेगनाथ के पुतलों को एक वटन दबा कर जला दिया जाता है। लेकिन जालौन के कोच नगर में पुरानी परंपरा के अनुसार युद्ध कराया जाता है। जिसमें रावड और मेगनाथ युद के मैदान में दोड़ा-दोड़ा कर मार दिये जाते हैं। इस परमपरा का निर्वाहन कोच के लोग 179 साल से करते चले आ रहे हैं, जो आज भी बदस्तूर जारी है। जिसे देखने के लिए दूरदराज के छेत्रों से लोग यहां आते हैं। हमारे यहां कोच नगर में जो दसेरा का पर्व है, तो रामलीला यहां की जो एतिहाशिक रामलीला है, 179 साल पुरानी, उसकी हिसाब से ही यहां पर दसेरा मेले का आयोजन होता है। तो किस तरीके से यहां पर आयोजन किया जाता है। यहां पर राबन और मेगनात के बड़े-बड़े डिल बनाये जाते हैं। जिनको एक घुमा के, हम लोग ग्राउंड में जो ग्राउंड है हमारा से घुमा के बगवान राम लच्मन का युद्ध होता है। तो इस तरह ही पुरा घूम के पूरे भारत बर्ष में कहीं घूम के यहां पर युद्ध नहीं किया जाता है। इस युद में लक्षमन को शक्ती भी लगती है और हनुमान संजीव ने बूटी भी लाते है रावण और मेगनाद के पुतलों को रथों में रखकर दोडाने के पीछे लोगों का तर्खे कि बुराई चाहे जितना भी भागी उसका अंतनिश्चिती होता है आज जब युद का सजीव चित्रण चल रहा था तब केंद्रिय सूक्षमलगू एवं मध्यम उद्यम राजिवंत्री भानू प्रतापवर्मा भी मौजूद थे इन्हों ने कहा कि पूरे देश में इस तरीके का दशहरा का पर्व नहीं मनाया जाता इसे सुरूप से आज हुपादे कोश नगर का जो कसेरा मिला है यह कहीं पेर से साल से भी जादा पुराना है और हम लों बदबद से एक तक देख रहा है ऐसा अधिती मिला काई नहीं बड़ता है उना भी इतनी होती है धनुतार के मिदान में रामलीला के मंचन के लिए लंका भी बनाई गई है जहां पर अशोक वाटका में सीता मा को रखा गया जहां से वहपूरे युद्ध को खुद देखती है इसके अलावा अयोध्या को भी यहां बनाया गया था जहां पर भरत और शत्रुग्न भी बैठे हुए दिखाई देते हैं